कानपुर के चकेरी थाने की पुलिस और स्वाट टीम को बड़ी सफलता हासिल हुई है, जहां पुलिस और स्वाट टीम ने संयुक्त अभियान चलाकर मुठभेड़ के बाद शातिर बदमाश को गिरफ्तार कर लिया। मुठभेड़ में हुई जवाबी कार्रवाई में शातिर बदमाश के पैर में गोली लग गई, जिससे बदमाश घायल हो गया, जबकि दूसरा बदमाश अंधेरे का फायदा उठाकर भागने में सफल हुआ। पुलिस ने घायल बदमाश के कब्जे से एक अदद पिस्टल बत्तीस बोर, दो अदद जिंदा कारतूस बत्तीस बोर, चार अदद खोखा कारतूस बत्तीस बोर और एक स्कूटी बरामद की है। बताया जा रहा है कि शातिर बदमाश के खिलाफ हत्या, लूट, गैंगस्टर आदि के करीब चार दर्जन मुकदमे पंजीकृत है।
हाईवे पर अपनी पिकअप गाड़ी में सवारियों को लूटने वाले तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया था। इनमें से मुन्ना शाह उर्फ राजा थाना क्षेत्र विंदकी जनपद फतेहपुर का रहने वाला है तथा पप्पू नेपाली और मोहम्मद चांद थाना बाबूपुरवा कानपुर नगर के रहने वाले हैं। इन तीनों के द्वारा इस तरह की लगभग दो दर्जन से अधिक घटनाओं को अंजाम देना स्वीकार किया था। इनको वार्न किया गया तो ये पुलिस पार्टी पर फायर किए। उसके उपरांत पुलिस ने इनको घेराबंदी करके पुलिस पार्टी के द्वारा जवाबी कार्रवाई के उपरांत ये इन दोनों के पैर में गोली लगती है। इसके उपरांत पुलिस पार्टी के द्वारा इनको सरकारी अस्पताल काशीराम में एडमिट कराया गया है और आवश्यक विधिक कार्रवाई अमल में लाई जा रही है।
फिलहाल पुलिस ने घायल बदमाश को कांशीराम अस्पताल में भर्ती करा दिया है, जहां घायल का इलाज चल रहा है। इसके साथ ही पुलिस फरार बदमाश की तलाश में जुटी हुई है और जल्द ही बदमाश की गिरफ्तारी का दावा किया जा रहा है। Punjab Kesari टीवी के लिए कानपुर से अमरीश त्रिपाठी की रिपोर्ट।